यह पीछे हम अपनी जो नई साइट है उसके उपर खड़े हुए है और जहां तक आपकी नजर पीछे दिखाई दे रही है खाली खेत पड़े हुए है थोड़ा से डिस्टरबेंस ज्यादा है आवाज शाहिद हो सकता है सापना है आपको तो यह पूरा खाली खेत जितना अगे जितना भी खेत है वह सारा पूरी हमारी साइट होगी इस कॉलोनी का नाम हमारा रिवर ग्रीन होगा नहर नजजदीक होने की वज़े से हमने इसका नाम रिवर ग्रीन रखा है और इसमें भी हम आपको सिंगल ग्रीटेट सोसाईटी डेंगे सेक्योरिटी गाड्ड द उन सारी कॉलोनियों को आपको टूर कराऊंगा और अन्त में लेके चलूँगा आपको एक नई कलोनी जो हमारी लॉंच हो रही है जहां आभी कुछ नहीं है खेत है तो उसके विशे में भी दिखाऊंगा यह मैं खड़ा हूं अपनी फेस वन डिफेंस गार्डन फेस वन लिल लिक्षा देते हैं तो यह तो हमारा फेस वन की छोटी सी एक क्लिप हो गई और इसके बाद मैं आपको लेके चलूँगा गोहर नी बाइपास पर जहां हमारा जो हमने फेस टू बनाया है उसकी आपको एक विउसका दिखाऊंगा और उसके बाद फिर चलेंगे हम अपने न लगबग 55 मकान से बन चुके हैं वेल डबलब सोसाइटी है हमारी यह यह आप देखिए वहां से आप देखो सारे घर बन गी हैं यह सारे 120 गज के प्लॉट है यह वहां कोने में उतर 70 गज के प्लॉट है यह पूरा एरियल व्यू है हमारे डिफेंस गार्टन फेस वन का यह यह आप देखिए सामने आप देखोगे दिल्ली रोड है दिल्ली रोड से अंतरी है अन्दर यह हमारी सोसाइटी का गेठ है यहां सा हमारी सोसाइटी ए सुरू हो जाती है भा बी yapıyor है यह आगे हम अपने डिफेंस गार्ड़न फेस टू गवार्नी बाइपास पर और यह जो का विल्कुल डवलोप्मेंट कंप्लीट हो गया और एक चीज और दिखा देता हूं कितनी हम सुरक्षा की द्रिष्टी से कितना द्यान अपने ग्रहाकों का रखते हैं यह आप पीछे देखिए यह जो नैशनल हाइवे वालों का जो है कि उनके हसाब से जो हमने बनाया यह हमने अपनी कॉलोंडे के गेठ के सापने डिवाइडर बना दिआ यह जिससे की कॉलोंडि मेंिसे कोई भी बच्चा या बड़ा गाड़ी लेकर निकले तो सीधा हाइवे पे ना है और एकसेडेन्ट के चांस ना बने इसलिए रगा और इधर आप देखो है कितना इस हमने ओल के सामने वाली जगह में जाए म confession सपस्टी कवेड के लिए अलग से रखा है Father यह हमारा बोड आजाएगा विस पर ईधेंसी गाडनि का जो डीफांस इसकी आजाएगी मैं कोशिश करता हूँ अभी आपको कहीं से मैं एरियल व्यू दिखाऊं क्योंकि गेट के ऊपर तो चरनने का कोई इंतजाम नहीं है लेकिन मैं फिर भी कोशिश करूँगा कि अपनी का इसका फेस्टू का भी आपको एरियल व्यू दिखा पाऊं यह देख नई साइट पे जहां हम एक नई कलोनी की सुब शुरुवात करने वाले हैं यह जी पूरी सोसाइटी डिफेंस गार्डन फेस्टू गौर्णी बाइपास का एरियर व्यू आप सामने देख रहोंगे शामली का रिंग रोड जो बाइपास बना वो चालू हो चुका है सामने आप देखे हमारा सोसाइटी का मैन गेट यहां से एंटर करते ही यह पूरी हमारी सोसाइटी है इस तरीके से यह सारे 40 फिट के रास्ते हैं पिसली वीडियो मां आपने देखा होगा कि किस तरीके समने उसका चट पर चड़के आपको दिखाया था यहां पर आज की डेट में लगभग 11-12 मकानों पर काम चल रहा है यह रनिंग अवस्ता में यह मकान है एक वहां बन रहा है एक वहां बनी गया है दो पर आपके सामने काम चल रहा है एक बंद रहा है एक पर वहां काम चल रहा है ये बन चुका है एक पर वहां नीव का काम चला है और दो इधर चल रहा है। ऐसे इसमें दस बारा मकान का का मां चल रहा है कि यह राजी पूरा area view चले जी आपको defense garden face 1 दिखाया face 2 का टूर कराया और आप चलते हैं हम हम, अपनी नई सोसाइटी जो हम बना न efforts नेटches हैं उससे आपको मैं बतातां और दिखातां हूं भी कहां हम बना नेख़ों देखों जी आप मेरे पीछे आप देख रहें यह नहर है शामली की बड़ी नहर और i signals की बरे और सामने जो सड़क आ रही है ये मंडी से मंडेट होते वे सीधे आ जाती है और नहर की उस पट्री पे जब हम जाते तो सीम आफिस और सरकारी अस्पताल और जो आगे करनाल रोड को मिल जाता है रास्ता और इधर अगर आप देखेंगे तो ये हम बधेव की तरब चले जाते है आपको मैं दिखाता हूँ माइल स्टोन लगावा कितनी दूर है ये माइल स्टोन लगा हुआ है यहाँ शामली 0 किलो मिटर है मतलब हम शामली में हैं और आप देखने बधेव यहाँ से 2 किलो मिटर गड़ी पुकता 9 किलो मिटर और ठाना बहन 21 किलो मिटर है और हमारी जो स गंड़े वगरा दिखाई दे रहे हूं तो मैं आपको वहीं लेके चलता हूं और फिर मैं वहाँ आपको बताता हूं अपनी सोसाइटी के बार चलिए जी मैं बैदल देड़ सो मीटर आगया नहर के पुल से और यह पीछे हम अपनी जो नई साइट है उसके उपर खड़े हु होगी और चलिए मैं आपको अंदर लेके चलता हूं चलिए थोड़ा सा सड़क होने की वज़े से यादर डिस्टरबेंस था तो हम अपने जो है साइट के बीच में खेत के बीच में आ गए और यह मैं आपको बता दो कि कल ही हमारा किसान से एक्रिमेंट हुआ है और आज आ वहां तक जहां तक आपकी नजर जारी जो खाली खेत आपको दिखाई दे रहे हैं वहीं तक पूरी हमारी जमीन है और यह पीछे जरा फसल कच्ची है अभी तो इसलिए इसको भी हमने नहीं काटा है यह थोड़ा सा किसान को भी या जैसे भी होगा जो भी आगे का हमारा व होगा नहर नजदीक होने की वज़े से हमने इसका नाम रिवर ग्रीन रखा है और इसमें भी हम आपको सिंगल गरेटिट सोसाइटी देंगे सिक्योरिटी गार्ड देंगे सिविर लाइन बिजली रास्ते सारी चीज़ें कम्प्लीट कर के देंगे हम आपको इसमें और यह का ऐसा कुछ मैप आपको है जिसमें हमने 40 फीट 30 फीट के रास्ते 25 फीट के रास्ते भी दिये हैं और प्लॉट साइज भी 75 गज से लेके 223-235 गज तक के भी हैं और इसमें पार्क भी जादा हैं इसमें 4-5 पार्क की वह सामने की है तो यह आप देखिए पूरी साइट को च 10 दिसमबर 2023 से रविवार से हम इसकी बोकिंग ओपन करेंगे और 20 दिसमबर तक लास्ट डेट होगी जिसमें आपको एक हजार रुबे की छूट मिलेगी जो मैं 18 19 20 बताएं वह आपको 17 18 और 19 के रेट में मिलेगा नीचे हमारी पूरी टीम के फोन नंबर चल रहे हैं इन फ घर आके मिलें तो वह भी सुविधा है आप हमें जस्कॉल दीजिए या हमें एक बार कॉल कीजिए और हमें अपना एड्रेस दीजिए लोकेशन दीजिए हम आपके घर आके आपको समझाएंगे चले आपने पुरानी वीडियो में हमारे काफी लोग ने वीडियो देखी औ और बहुत सारे लोग आए भी हमारे पास और हमारे साथ फोन पे भी संपर्क किया तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये नई साइट शुरुआत में ही आप आएंगे और शुरुआत में इन्वेस्ट करें प्रोपर्टी में प्रोपर्टी का इन्वेस्टमेंड जो है कभी कम नह होता कभी आपको नुकसान नहीं देता तो हमेशा आप इसे एक फायदय का सोधा समझ सकते हैं और आराम से आप आईए यहां और प्लॉट लीजिए और जो भी मुनाफ़ा है वो आप कमा सकते हैं और हजार उपका डिसकाउंट जो है हम आपको 20 दिसंबर 2023 तक एक हजार उपका डिसकाउंट देगे हैं बहुत इंपोर्टन चीज जो छूट गई थी बताने में यह सोसाइटी अमारी अपरूड रहेगी और उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो मेरी पसंद आई होगी अपनी कलोनी का टाइम टू टाइम जो डवलप्मेंट हो रहा है वह हम छोटे चोटे वीडियो शौट वीडियो डालते रहते हैं तो वह आप तक पहुंचे और मैं उम्मीद करता हूं कि आप यह मेरी वीडियो जो भी आपके चीर परिचित होंगे और रिष्तेदार होंग पर यह मेरा चोटा भाई है सोनु चोधरी इसका नंबर भी इसे नीचे लाइन पट्टी में चल रहा है और यह हमेशा आपको यहां साइट पर मिलेगा और मेरे से अगर आपका संपर्क होता है और आप यहां साइट पर आना चाहते हैं मैं मिलूगा तो बहुत अच्छी ब